कि यानी नहीं देते पता नहीं उनका द्यान कहा है मद्विदांग सबामें अब आप सोच रहे होंगे कि 20 सड़कपर में यहां आपको कभीता क्यों सुनाने लगी यह कभीता नहीं है बल्कि यह राजानी भोपाल की हकीकत है अब देख सकते हैं यहां पर कोई वहान गुजर रहे हैं यह इसी प्राइम सड़के जहां पर अंगिनत वहान रोज गुजरते हैं और इन अंगिनत वहानों में 32 मांदियों के भी वहान गुजरते हैं यह वही 32 मांदियों हैं जिनके सर पर आपकी मेरी समस्या सुनने का और तुर्जाने की उनकी उपर जिम्मे तारी हैं ये वही 32 माननी लोग है जिन लगजरी गाड़ी में वो घुमते हैं वो आपकी और हमारी महनत की कमाई है जी हाँ अब सही समझ रहे हैं मैं बात कर रही हूँ मध्यप्रदेश के उन 32 मंदरी की उन 32 मंदरी में मध्यप्रदेश के मुख्य मंदरी मोहन जी मी शामिल है आइए हम आपको यहां की जनता से बात करते हैं और इस जो जए जड़क के घड़े दिख रहे हैं उन्से ने कितनी परेशानी हो रही है इस पर उनसे चट्शा करते हैं निकलते यह तो यह पानी निकासी न hोती करना चाहिए यह पर और अभी नगन निगम बाले आते हैं साफसभाई भी करते हैं लेकिन आके मुझे सचता कि नाला बंद पड़ा है अगर कोई नगन निकासी हो जाएगी तो यह समस्या नहीं आएगी पानी भरता उस दिन हमारी गिराकी पूरी चोपट हो जाती है कोई गिराक शड़ता नहीं ह और हमारा नुक्सान में आता है महापोर भी यह थी थी थोड़े दिन पहले यहां पर उन्होंने देखा था और आश्रसन दिया था कि होगा लेकिन अभी तक कोई काम चालू नहीं हुआ है तो मेरा यहीं निफेदाना है कि जल्द से जल्दी करें को हमारी जीवी का साहते है हमारे जो यहां से नेखें है और जो जनत है वह भी यहां से निकलती है यह ज्ट स होती है जाम लगा रहता है तो जो पेटल हमने नहीं चलबाते हैं और भी दुकान हैं आप में तो दुकान दार दिन बबर बेटके मखी मारती रहते हैं और कुछ भी आप पाता अंदा उस इनकी दुकान ऐसे ठप पड़ी जब बारिश में पूरे टाइम ठप रहती है पानी की कारण कोई नहीं आ पाता है जिससे यहां के जो दुकान वाले हैं उनको काफी नुकसान जिलना पड़ रहा है क्या नाम है अपका जुनेश है यह पानी भरा हुआ है आप रोज यहां से गुजड़ती होंगे तो कितनी परिशानी होती है आपको और गवर्मेंट इसके कुछ उप्योग नहीं कर रही मतलब कुछ सहीं नहीं कर रहे है उसदारी नहीं आ रहा अपने जगाहों पर मतलब यह पानी गिरने ते पहले इनको नालीय इंसाफ कर वानी चाहिए थी लोग को कुछ भी ऐसे नहीं हुआ है इसके वाइसे बहुत लोगों के परिशानी हो रही है इसके प्रशासन को ध्यान देना चाहिए और यह के मेक इंडिया प्रशासन को ध्यान नहीं दे रहा है यह तो यह आप उतर मंडली में जाकर देखिए सालों से लोगबाग परिशान है जिस लोकेशन पर अभी हम खड़े हैं यह इस इलाके का इस एरिया का में पेट्रोल पंपे और यहां के भाया से जानेंगे कि इंकी घ्राहकी में कितनी कमी आ रही है कितने लोगों को दिक्कत होती हो इस खुद भी यहां काम करते तो किन-किन दिक्कतों का किन-किन परिशा है उसका कोई सब्सक्राइब को नहीं हुआ से लूशन और बड़ी परशानी है कि रागी में भी बहुत परक पढ़ जाता है और बारिश के अंदर तो कुछ जादे ही परशानी होती है और सफाई करमचारी कोई होते नहीं है और एक्सिटेंट हो ज्यादा होते हैं गाड़ सब्सक्राइब कर दोड़ा ऊपर बनवा लिया है तो इससे अपने आगा तो सेफ हो गया पर रोट के उपका पानी जो परा रहता है उससे गिरागों को परशानी होती आने में और रोट पर भी कुछ ट्राफिक जाम लग जाता है तो दो तीन तीन घंटे का भी जाम लगा तो इसके लिए बड़ी परशानी होती है जो आते हैं अपने गिरागों इस नाले में गिर बी गया दो तीन को चोटे भी लग गई है अभी तक लेकिन इसको कुछ काम नहीं हो पाया रहा है दूरगटना भी होती होगी सब्सक्राइब लोगों को चोटे लग नहीं है यहां करते हैं ना लग और बस वहां से क्या पानी की निकाजी नहीं है तकरीबन बीस साल से चार बार सरकारे चेंग हुई है पर यहां का जो है ना पार चारों बार बीजेबी कई बना है और वो विदायक जो है यहां के आरिफ वकील है वो इस तरफ धियान नहीं देते जो पर 20 सालों से यही हाला थे सरकार कोई कदम नहीं उठा रही है प्रशासन कोई काम नहीं कर रहा है शिकायते की जाती है लेकिन उसका कोई हल नहीं निकलता है इदर इस सरफ ध्यान नहीं है और आप देख सकते कि कितना यहां पर पानी भरावा है कितनी दिक्कते आरी और कही तरह को माद्या प्रदेश में सरकार काम कर रही है जैसा कि देखेंगे हम इस एर्या के हैं चेक दुपान में दुपानी से भर तो सियान के वां JONव्ama on weekly- büyük है टानी पारजla दोटोगे तो किनी परेशानी होता है आपको बैता 10-2 इस ठीजिय लगाती है राफ में मोतेल हो सबस्वा अगए को तयार नहीं है महापूर आती है, अपनी फोटो कि चबाट भी चे दिन में चार बार, अभी 15 दिन पेले महापोर साब आई थी, कुछ नहीं हुआ, यहां पर इतना पानी भड़ जाते है, तो में दिक्कत कहां आरी, यहां का ड्रेनेज सिस्टम खराब है कि कहां दिक्कत आरी, पूरा नाला खराब है, पूरा निकासी नहीं है कहीं से, पानी की पूरा आकर इधर ही जम जाता, कोई कहागा ही, राजदानी है, जब लाइट जली नहीं, तो बिल कहां से आगिया, तो हमें इस मतलब नहीं है, हमारा तो इतना है, इतना आपको देना है, नहीं तो हम आपकी लाइट काट देंगे, बेसे का बेसा पड़ा, आज यह 15 साल हुआ है, आज तक गड़ा टेक नहीं हुआ है, इसमें हजारों लोग गिर चुके, मगर किसी के कोई सुनवाई नहीं है, एसे कम से कम इस रोट पे 10 गड़े होंगे, जो खुले पड़े हुए है, जिनको बनाने के बाद आज तक ड़का ही नहीं गया, पानी की बाद तो बह है, और इन अंकलने हमें बताए कि वहाँ पर खुद जच की गाड़ी उस गड़े के अंदर तक गिर गई थी, लेकिन यहां पर ना महावपोर ध्यान दे रहे हैं और नाहीं को यहां पर ध्यान दे रहा है, आप देख सकते हैं कि पूरी दुकान पानी से भर गई है, तो क्या दिक्कते होती हैं? तो आपने शिकायत की है रोड को लेकर? इसकी शिकायत जो है CML पर डली होई है मेरी पहले से, जिसका अभी तक निरा करना नहीं आया है. अच्छा मतलब शिकायत करने के बाद भी इसका कोई हल नहीं निकल पा रहा है, तो यहां पर कौन देखता है क्योंकि इतना जादा गड़ा है, हर साल यही हाल होता है सड़कों का? मेरे जीवन में करीवन में दस या बाला साल से इस रोट से शिलाइटर हाउस वाले रोट से आना जाना करता हूं, तो मैं हर साल देखता हूं यहां हर साल गड़ा हो जाता हूं और गंदगी रहती है लेटेस्ट, इंवेस्टिगेटिब और इंडेफ्थ खबरे देखने के लिए जॉइन कीजिए दसूत्र का वाटसेप चैनल, सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल, लाइक कीजिए फेस्बुक पेज और पढ़ते रहिए वेबसाइट www.dasudr.com उयता झाल पर आर दोग्पश्राइब के लिए कीजिए और बड़ते वेबसा है